हाई दोस्तों मैं दुरगेजिया स्वाल दोस्तों आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं जिला सिच्छायों पर से चल संस्थान अर्थात डिस्टिक एजुकेश इंस्टिूट आप टीचर एजुकेशन और ट्रेनिंग डायट यह आपके सेलवस के लिए महत्तोपूर्ण है इस आधार पर 1987 से प्रतेग जिला स्तर पर जिला सिच्छा और पर सेच्छन संस्थानों की अस्थापना का कार आर्यम हुआ मतलब यहां से प्रशना सकता है किस सिच्छा नीती मानि 1986 सिच्छा नीती के अनुसंसा पर के आधार पर 1987 से प्रतेग जिला पर जिला सिच्छा और सिच्छा संस्थानों की अस्थापना का कार प्रार्यम किया गया मानि राष्ट सिच्छा नीती 1986 के आधार पर 1987 से प्रतेग जिले में डायट के कार को प्रार्यम किया गया आगे दोस्तों है यह राज अस्तर से लेकर ग्राम अस्तर के सिच्छ संस्थानों की बीच कड़ी के रूप में कारे करता है अगला जो है इसका मूल उद्देश से चा संस्थाओं जिला से चा बोड विद्याले संगम संकुलन आजिक को सच्छिक सलायों मागदर्षन देना मतला इसको प्रमुक उद्देश है वह जिला से च्छा बोड बिद्याले श्रंगम आजिको सच्छिक सलायों मागदर्सन देना अब आगे आता है आपका जिला से च्छा पसेंट सस्थान के बिभिन ब्याग अब उनके बारे में लोग पढ़ते हैं तो जिला से च्छा पसेंट सस्थान के बिभिन ब्याग है उसके साथ बिभाग है यह भी आपके पर इच्छा में पूछा गया है खासकर बिटीसी की एक्जाम में यह कई बार पूछा जा चुका है कि डायट के कितने बिभाग होते हैं तो आप जानते रहिएगा डायट के कूल साथ बिभाग होते हैं जो करम से हैं यह साथ परणव भी भाग है जिससे आप लोग पढ़ली जेगा यह परिच्छा में प्राशन आ सकते हैं कि निभी कितने से कौन सा डायट का बिभाग नहीं है या कौन सा बिभाग है तो इक पर मैं पुना रिपीट कर देंगा सिवापूर सिच्छ पुर्श च्छण बिभाग कारेनभो बिभाग जिला संसाई काई सिवारत कार्म च्छत्री संपर को परवर्तन समन्न भी भाग पाठिकर्म सामागिरे विकास्व मुल्यांकर भी भाग तकनी की भी भाग नियोजयनों प्रबंदन भी भाग यह आपके लिए महत्वपूर्ण है अब आगे देखते हम लोग कि जिला और प्रसेच्छ संसा के कार यह आपके लिए महत्वपूर्ण है दोस्तों इसका प्रमुक कार क्या क्या है सिवापूर परसेच्छन संदर अब्यक्तियों को परसेच्छित करना बिद्यालों के प्रधाना ध्यापकों के लिए संस्थागत नियोजन और प्रबंदन की कायकम स्वांचालित करना सौर अब्यान को सफल बनाने में स्वायोग करना तो था प्रसेच्छन की विवस्था करना यह डायट का दूसर प्रमुकार है अब आगे हम लोग पढ़ते हैं जिला सिच्छ प्रसेच्छ संथान में प्रसेच्छ डायट मेंटर दोस्तों इसमें बालकों को परामर्स और जिले में जिला सिच्छ प्रसेच्छ संस्थान में मनों बग्यानिवी भाग मारे डायट में एक मनों बग्यानिवी भाग होता है जो च्छात्रों सिच्छकों को मनों बग्यानिक परामर्स देने का कारे करता है यद्यपी इस संसा का मुख्यकार तो अध्यापकों का प्रस चन देता है मतलब यह क्योंब ध्याबकों के लिए लेकिन अनके सिच्ण हेतू मनों बेग्यानिक विध्यों का भी पृष्छण दिया जाता है यहाँ पर तो यह भी प्रेशनाव के लिए महत्पूर है जहां से प्रत्र पूछे में की संभावनाय भी रहती है अब आगे हैं दोस्तों की परिवेच्षण और निरेच्षण तंत्र यह भी उसी के अंतर गताता है इसमें एडम्स के अनुसार परिवेच्षण संस्थानों के सुधार के लिए एक नियोजित कारिकरम है विल्सन के अनुसार आधुनिक परिवेच्षण वसी छण आधुनिक स्रेश्ट वि बिकास की सही दिशा का ज्यान का मुख्य ध्यापक को कराता है माने परिश्चक जो है ये कई विद्यालों का परिश्चर करता है और विद्यालों की तुल्ला करता है और सही दिशा का मुख्य ध्यापक कराता है आगे में लोग पढ़ते हैं विद्याले प्रबंधन में परवेच्छ तंद्र की भूमिका दोस्तों यमहत्पूर यहां से प्रशन आ सकते हैं और आने की सम्होना भी है विद्याले प्रबंधन में परवेच्छ तंद्र की भूमिका दोस्तों ब्लाक संसाधन केंद्र जिसे संसाधन केंद्र का समन्यक ब्लाक के समस्त विद्यालों का परवेच्छन करता है इस परवेच्छन करता है इस परवेच्छन के आधार पर अपने बिचारों को उच्छ अधिकारी से तक पहुचाता है उसको अउगत कराता है ताकि विद्याले से प्रबंदन और प्रसाशन को सुधारा गास के मतलब जो बियार्सी का जो सबसे प्रमुक कारे है वो अपने ब्लाक के लुझ जतने विद्याले हैं उनका दौरा करके, और उसके आधायर पर जो उसके भीचार होते हैं, वह उच अधिकारियों से उसे आउगत कराना, ताकि विद्याले प्रभंधन के परसासन में सुधार किया जा सकें, और उसे सुधार जा सकें, अगला है, न्याए पंचायत संसादर केंद्र के समन्ने की भूमीका, दुस्तों, इसमें क्या होता है नियाय पंचाय संसादर के समन्ने के परचछक अधिकार के अंतरगत, नियाय पंचायत के समस्त बिद्धियाले आते हैं, देखी है महत्रपूर्ण, और इसका जो प्रमुकार है बिद्याले प्रबंदन, सिच्छकों की न्योक्ति, बिद्याले भौराज समंदीत, सूचना अपने अधिकारियों तक पहुचाता है, साथ ही सिच्छण अधिकंप्रक्रिया को प्रभावी बनाने के लिए नवीन सिच्छण बिद्यों का परदास सिच्छण बिद्याले भौराज समंदीत, सूचना अपने अधिकारियों तक देना, तथा सिच्छण अधिकंप्रक्रिया को प्रभावसाली बनाने के लिए नवीन बिद्यों का प्रदासन तथा ग्यान कराता है, आगे देखते हैं एबियस से सहायक बेसिक सिच्छा अधि भौमिका, यह बलाक अस्तर पर सिच्छा अधिकारी होता है, तथा बलाक के विद्यालों की प्रबंदन व्योस्ता में सहायक बेसिक सिच्छा अधिकारी की भौमिका होती है, इसका मुख्य कारे नवीन विद्यालों के निर्माण, विद्यालों का परविच्छन वा सवी सेangenदेना फ़िस्टो यहह का काम होता है जो bisa कि अभी अव्य का एक ओलता है कि आगे हैं उपविध्यायलाई निरिषक की भूम का उप उपविध्याया निरिषक अपने अपने परविच्छक के आधार पर प्रधानाचार को बिद्यालाई के प्रबंधन समन्दी सुझाओ देता है बेसिक सायक सिच्चा के अधिकारी भी सायतावा दिरेशन का पारण करते हैं अगे दोस्तों जो महत्पूर हमारे लिए है यह है जिला समोन्यक की भूमिका ब्लाग संसादन केंद्रो का निरिच्छण परविच्छण करना ब्लाग के सभी समय को की बैठक बुला कर सिच्छण की नवीन बिलियों पर चर्चा पर चर्चा करना जिला समोन्यक की यह प्रमुक कार है अगला है बैसिक सिच्छा अधिकारी की भूमिका इसे आप विजश्य क्याते हैं इसका देख लिए हम लोग इसका सबसे महत्पूर कार क्या है बेसिक सिच्छा अधिकारी जीले की बेसिक सिच्छा का प्रमुक अधिकारी होता है यह जीले के प्राथिंग विद्यालों समंदित समस्किरिया कलाब विवस्था सिच्छकों की नियुक्ति आज के लिए जिम्मेदार होता है अगला आता है समुधायों बिद्यालर की सहयोगी समितिया असका सापदिक अर्थ है एक साथ सेवा करना होता है अर्थाज बुगार्स के अनुसार समुदाए एक ऐसा समाधिक समू है जिसमें कुछ मात्रा में हम बहावना हमकी बहावना होती है और यह एक छित्र बिसेश में रहता है समुदावे बिद्यालेग में संबंद जान डीवनी के अनुसार सवसेट अन्तियंद बुद्धिमान मातापिता अपने बच्चों के लिए चाहते हैं समुदावे सभी बच्चों के लिए वही चाहता है अतास पश्ठे की बिद्यालेगे प्रबंदन और प्रशाशन में समुदावे की महत्वण भूम क्या होती है बिद्यादाई के प्रबंदन और प्रशाशन में शायोग देने के लिए निम्न समितिया क्राम करती है पहला ग्राम सिच्छा समिति यह आपके लिए महत्वपूरा है ग्राम सिच्छा समिति अस्थाइन नियम 1972 का सन 1975 संसोदन किया गया आगे है उत्तर प्रदेश पंचायत राज एक्ट उन्य सौ सैतालिस का दिन या निश्चित किया गया कि प्रते गाउं में एक समित सब अस्थापित की जाएगी जिसके ग्रामिड सिच्छा समित के नाम से जाना जाएगा अब ग्राम सिच्चा समित के सदस कौन कौन होंगे ग्राम सभा का प्रधान अध्यच जो ग्राम सभा का प्रधान अध्यच होगा से मुख्या कहा जाता है वा इसका क्या होगा अध्यच होगा बेसिक बिद्यालों के चात्रों के तीन सरच्चा के अभिवावक यह उप विद्यालाई ने रिच्छक द्वारा मनोनित किये जाते हैं आगे तीसरा है बेसिक विद्यालाई का प्रदाना ध्यापक एक से अधिक विद्यालाई होने पर वरिष्टम प्रदाना ध्यापक इस समित का सच्यू होता है या महत्पूर्ण है ये एक बार आप ध्यान से पढ़ लीजेगा समझ लीजेगा कि बेसिक बिद्याले के परदाना ध्यापक एक से अधिक बिद्याले होने पर वरिष्टम परदाना ध्यापक इस समित का सची होता है आगे ग्राम सिच्चा समित के कार क्या क्या कार इसके बिद्याले के समानों में सुधार के सुझाओ देना सिच्चकों के उपस्ति और समय के आने के समन्द में जिला बेजिच्चा अधिकारी को जानकारी देना बेसिक बिद्यालो के जाच करना ये इसके तीन प्रमुक कारे हैं आगे हैं विद्याले प्रबंधन समिति निसूलक एम अनिमार सिच्छा का अधिकार अधिनियम 2009 की धारा 21 के अंतरगत विद्याले प्रबंधन समिति के गठण का प्राउधान किया गया है तो विद्याले प्रबंदन जो समिती है इसके गठन का प्रावधान अधिनियम निसुल के ओम अनिवार सिच्छा जोग अधिकार अधिनियम 2009 की धारा 21 की अंतरगत किया गया है प्रतीक दो वर्स इस समिती का पुनर गठन किया जाएगा इस समिती का गठन अनुदानित विद्यालों के अतरिक गर अनुदानित विद्यालों में भी किया जाएगा आगे हैं विद्याले प्रबंदन समिती में 15 सदस होंगे यह ध्यान दीजेगा विद्याले प्रबंदन समिती में कुल 15 सदस होंगे जिन में 11 सदस बालकों के माता-पिता होंगे 50% सदस महिलाए होंगे या मातपूर्ण है, इसको आप लोग समझ लीजगा कि विद्यालव प्रबनद समित में कुछ 15 सदस होंगे जिन में से 11 सदस बालकों के माता-पिता अभिवगाख होंगे उसमें भी लगबग 50% महिलाए होंगे बिद्यालब प्रबंद समित के सरच्छन सदस्यों में से एक सदस अनसुचित जाती एक अनसुचित जाती और पिछड़ा वर कमजोर वर कें बालकों को माता पिता अथो सरच्छन का समलित होंगे बिद्याले प्रबंद समित के सरच्छन सदस्यों में से एक अनसुचित जाती यस्सी यस्टी ओबीसी तक कम जोर वर के बालकों के माता पिता अत्वा सरक्षण समलित होंगे आगे हैं विद्याले प्रवंदन समिती विद्याले के प्रवंदन प्रशासन क्रिया कलाब आज सभी गद्विदियों की देखभाल के जिम्मेदारी विद्याले प्रवंदन समिती की होती है मातर सिचक संग माता को विद्यालई से जोडने के लिए मात्र सिच्छक संग की अस्थापना की गई मात्र सिच्छक संग के प्रमुक जो उद्देश है वह निम निखीत है हम लोग परते हैं मात्र सिच्छक संग के जो प्रमुक उद्देश है माताओं में सिच्छाग परती जागुरता उत्पन्य करना महिलाओं को उनकी सक्ती अधिकार कर्तब्यों का ज्यान कराना फिर विद्यालई सिच्छा में महिलाओं की भागेदारी को बढ़ाना यह मातर सिच्छा का प्रमुक उद्यस था मात्य शिचक संका स्वरु. अध्यच मात्य विवाद कोँ में से कोई एक होगा. मंत्री मंत्र देखा пять में अध्यआपकोँ में से कोई एक होगा. कोसाध्यच मात्ता अभिवावकों में से कोई एक चुना जाएगा माने केवल उपाध्यच विद्याले के प्रचार तदा कच अध्यापकों में से कोई एक हो सकता है मंत्री अध्यापकों में से कोई एक चुना जाएगा बाकी सभी पद चाहिए अध्यच हो चाहिए उपमंत्री हो कोसाध्यच हो या मात्र अभिवावकों में सही चुना जाएगा आगे हैं मात्र शिचक संग की बैठक प्रतेक सनिवार या रविवार के दिन दोपहर के बाद होगी या मात्र पूर्ण है मात्र सिचक संग के जो बैठक है प्रतेक महिने में सनीवार या रभीवार के दिन दोपहर के बाद होगी या मात्र पूर्ण है आप सब के लिए मात्र सिचक संग के कार क्या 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 कार है बिद्याले में बालिकाओं के नामंकन को बढ़ाना ताकि सरसिच्छा नभियान का जो प्रमकोदेश है कि बालक और बालिकाओं को समान सिच्छा देना सिच्छा के समान उसर प्रदान करना उसकी पूर्टी हो सके या उसकी पूर्टी हो सके इसलिए विद्याले में बालिकाओं के नामनकन को बढ़ावा देना मातर शिचक संग का कारियों में से सबसे प्रमुक है बालिकाओं को समुचित विकास को बढ़ावा देना ताकि वो भविस्व में लड़कों के साथ या बालकों के साथ कंदे से कंधा मिलाकर चल सके बालिका सिच्छा के प्रति लोगों को प्रेरीद करना ये मात्र सिच्छक संग का प्रमुक कारियों में एक है अब अभिवावक सिच्छक संग ये भी महत्वपूर्ण है बालक के सच्छी विकास में सिच्छक तता अभिवावकों की महत्वपूर्ण भोमिका होती है इसलिए प्रगत सिल सिच्छा बिवस्ता में अभिवाकों को समलित किया जाता है ताकि बालक का समुचित बिकास किया जा सके अब महिला प्रेरेगदल का कारे विद्याले की मेला परेड़क डलदौरा विद्याले की विवस्था में स्वयं सहयोग किया जाता था अन्यवחנו के लिए प्रिएरित किया जाता है मीना मंच यह महत्वपूरह को संचालित किया है इस सचिक्स योजना के अंतra गत मीना नामक बालिका के प्रमुक भूमिका को परदरसीत किया गया है या महत्यपूर्ण है, मानी मीनः बिद्याले वालिकाक के जो भूमिका है, उसका पर्दसन क्या गया है, कि मीनः एक बिद्याले मे जाने के लिए, यद परवेश के लिए, पढ़ाई के लिए, किस तरह से अगर्स करती है, और अपने आपको उसके प्रति सफल बनाती है, या जहां बालिकाएं अपने विचार भानाओं और सिमाओं को ब्यक्त कर सके यह मीना मंच का सबसे प्रमुक उद्देश्च है अगला बालिकाओं में नेतुत छम्ता को बिक्सित करना भी मीना मंच का सबसे प्रमुक कारे है आगे बालिकाओं को बीवा की आयू ग्यान का कराना ऐसा नहीं है कि जो बालिका हैं, उनकी अल्प आयू में बिवा कर दिया जाए, जो बिवा की आयू है, वो लड़कियों की 18 साल लड़कों की कई साल पूरा करने के बादी बिवा के योग्यों. आगे है, सरकारी एम गैर सरकारी संगतन, उत्तर परदेश की प्राथमिक सिच्छा प्रसासनेक विकेंदरी करने की दिष्ट से महत्पूर रही है, यहां परियाब समय से सिच्छा अस्थानी निकायों के अधिन रही है, ग्रामिर सिच्छों की सिच्छा विवस्था पर जिला हम लोगों ने देखा कि उत्तर सरकारियों गयर सरकारि संगटन उत्तर परदेश की प्राथमिक सिच्छा प्रसासने विक्यंद्री करने की देश्टिय से मात पूर रही है यहां परियाप समय के सिच्छा अस्थानी निकायों की अधिन रही है ग्रामिर छेत्रों की सिच्छा ब्युस्ता पर जिला परिश्द का नियंद तर रहा है 1972 में उत्तर परदेश बेसिक सिच्छा अधिनियम के असित्त में आने के बाद प्राथिंग विद्यारे को इसके आधिन रखा गया उत्तर परदेश सासंद्वर समिधान के 73 संसोदन की मूल भावना के दिश्टिगत रखते हुए एक जुलाई उन्नोई सो नियान बेखो ग्राम पंचायतों को प्राथिंग विद्यालेओं अनव चारी सिच्छा था प्रावन सिच्छा के कार के सिच्छा के कार अस्थानांत्रित करने का नियान लिया गया है यह था आपका एक सरकारी सिच्छा के अंदर अधिन करना यह तिहत्रों समिधान संसोदन को जो मूल भावना को दिश्टिगत रखते हुए एक जुलाई 1999 को ग्राम पंचायतों को प्रावन सिच्छा के कारे अस्थानत्रित करने का नियुड़े लिया गया आगे देखिए गैर सरकारी संक्टन जिसे एंजियो करते हैं नौन गौर्मेंट और्गनाइजेशन गैर सरकारी संक्टन एक ऐसी विचार धारत से संबंदित है जो की अच्छे नागरिकों के निर किसी भी कारे करने के आवस्यक रूप से बिलंब नहीं करता माने एक ऐसी संस्ता है जो लोगों के हित के लिए या प्रतेक ब्रक्ति के सहयों के लिए सद्धा तत्पर रहती है और कार करती है अब हम लोग देखते हैं कि एंजियो का जो संक्टन था इसका सबसे प्रमुक उ कर्मठ वक्तियों के समू का निर्माड जो कि राष्टियों समाज की प्रती समर्पन भाव से कर सके तीसरा था विभिन प्रकार के राष्टी आपदाओं एवं दैवी विपत्तियों में असहाय नागर्गों की साहता करना था उनको सामान इसी तक पहुचाना यह था आपके इन योगर सबसे प्रमुकार जो मैंने भी आपको पताने का प्रयास किया यहां से प्रस्ताने की संभावना है क्योंकि इस बार आपको सेलबस में इसे रखा गया है तो यहार से प्रस्त ना सकता है कि आपका सरकारी गयर संगटन का कब भी लाइक किया गया तो यह हो से जल्दी वीडियो उपलब्द कराऊंगो जो आपके केताबों में नहीं उपलब्द हो पा रहे हैं अगर यह आपको बहतर लगाओं अगर सेर कर दीजेगा लाइक कर दीजेगा क्योंकि वीडियो पड़ा लेंदी हो गया किन्तों यह महत्पूर था इसलिए मुझे मजबु परिम बनाना पड़ा फिर भी आप सबके आगामी परिच्छा के लिए बेस्टा प्लक जय हिन जय भारत